अलो फ्रेंट्स and वेलकम टू संगनक, संगनक यानि कम्प्यूटर अपने लाप्टॉप में या फिर मूबाइल में हम ज्यादा तर अपने पासवर्ट्स आटो सेव करके रगते हैं ताकि हमें बार बार पासवर्ट्स एंडर ना करना पड़े और सिंडल हिट पर हम लॉग इन हो जाएं 80-90% लोग ऐसा ही करते हैं पर प्रॉब्लम तब आती है जब हम अपना पासवर्ट भूल जाते हैं और याद करने की कोशिश करते हैं हमने अपना पासवर्ट क्या सेट किया था तो आज मैं आप एक टेकनिक बताने जा रही हूँ जिसके ठूप 궁b पराहर कर सकते हैं कि आपका पुराना पासवर्ट क्या है आखिर तो चलिए जानते हैं For example, मैं अपने Gmail account का password भूल चुकी हूँ और यह जो asterisk asterisk में लिखा हुआ है यह password मुझे जानना है कि आखिर मैंने क्या set किया था तो इसे जानने के लिए हम password वाले field पे mouse से right click करेंगे और last option जो है inspect उस पे click करेंगे last option inspect पे click करते ही आपका screen जो है वो दो पार्ट में divide हो जाएगा और आप right side में देख पाएंगे coding और इस coding में आपको search करना है यह highlighted वाला code जिसमें कि आपको type is equal to password सर्च करना है और लिखना है password की जगाँ पे कुछ और for example मैं यहां पे लिख रही हूँ जैसे की 123 आप कुछ भी चीज यहां पे लिख सकते हैं और वापस से जैसे आप Gmail वाली screen पे click करेंगे आपका password आ जाएगा आपके सामने जैसे की यहां पे password है example at the rate 123 और यह same trick आप Facebook के भी password को जानने के लिए कर सकते हैं और इस तरीके से आप crack कर सकते हैं कोई सभी password जो की auto saved है सिर्फ 10 सेकेंड ने अगर यह वीडियो पसंद आये हो तो नीचे like बटन प्रेस करें और subscribe करें हमारी चानल को